मॉर्निंग इंडिया शूप्रभास सशियाकाल अदाब कैसे है मेरे डियर कैसे है मेरे नियर मैं आपका दोस्त और आपका होस्ट SP सुकला आपके बीच में क्वेस्टन्स ऑफ दे जी के जी असके दस महत्त पूर्ण प्रश्णों की सिरीज के साथ जुड़ चुका हूं लाइब आप से मुखादिब हो चुका हूं ऐसे प्रश्णों की सिरीज जो आपके आवामी एक्जामों में आपकी परिच्छा में आपको शफलता प्रदान और आपकी शफलता ही हमारी पहचान बना देगी उसी सिरीज के साथ पार्ट नंबर 21 21 पार्ट में आज हम केमेस्ट्री रशायन विज्ञान के अंतरगत दस महत्त पूर्ण प्रश्णों पर चर्चा करने वाले हैं ऐसे हमारे विद्वान साथ ही जो चैनल पर नए हैं उन् प्रतेक दिवश आपके जीवन में आपके उज्वल भविश को बनाने के लिए शूरज की पहली किरण के साथ ही साथ ब्रम्ह मुहूर्त में ब्राम्हो मुहूर्ते बुद्धेते धर्मार्थो चानुचिंतेते यानि ब्रम्ह मुहूर्त में ही आपको चिंतन मनन करने के लि हैं चलिए आज का सेशने स्टार्ट करेंगे इस से पहले कि हमारे ऐसे साथ ही जो अभी तक हमारे ogle फेस्प्रे संप youtube सेज्च को लाइक करें टेलीग्ळाम ज्वाइन नहीं किय तो टेलीग्राम पर आप SP सुकला Space Educate सर्च करके टेली ग्राम जोईन करें यूट्यूब पर ऐसे हमारे मित्र जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को चरूर प्रेस कर लें और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फालो कर सकते हैं चलिए आज का प बरशन आ चुका है देखिए क्वेश्चन क्या प्रस्ण पर ठोड़ा सा चर्चा करते हैं बहुत अच्छे से परुमाण के परुमाण के संगत्ठन में सामिल मालिक कन किसकी बात की जा रही है परुमाण के संगत्थन में शामिल मौलिक कन. आपने बचपन में पढ़ा हो गए academic वाले दिनों में, यह क्या होता है? आपका atom होता है. यह क्या होता है? इसके अंदर यह nucleus, इसको English में क्या वोलते हैं? Nucleus बोलते हैं. Nucleus के अंतर, अंदर जो होता है proton और neutron होता है और इसके बाहर जो है इलेक्ट्रान जो है क्या करता है चकर लगाता रहता है तो questions क्या कह रहा है परुमान के संगठन में सामिल मौलिक कन हैं तो परुमान के संगठन में तीनों कन अर्था सामिल हो जाते हैं प्रोटान, इलेक्ट्रान और नियूट्रान कुछ और भी important तथ न करमान का निर्मान करने वाले तीन मौलिक कौन कौन से हैं आप से पूछा जाएगा आप नोट कर लिजे आपका आप इधर देखिए प्रोटान इलेक्टान और मेसान दिया है ये मेसान हो नहीं सकता प्रोटान इलेक्टान और फोटान दिया है फोटान होता नहीं है प्रोटा इलेक्टरान और यहां डियूटरान दिया है डियूटरान जो कि वहारी काण होता है यह भी नहीं होगा यानि इस क्वेश्चन से तो आपने समझ लिया कि इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका आपसंस C होगा क्या होगा अब मैं इन प्रशनों पर थोड़ी सी चर्चा कर द सकते हैं आप बताते हुए चलिए जे जे टामसन ने किया है किस ने किया है मैरे दोस्त जे जे टामसन ने किया है फिर बात आती है प्रोटान की खोज किस ने किया है बहुत बार यह कोश्चन पूछा जा चुका है रदर फोड ने किया है किस ने किया है रदर फोड ने किया फिर आपसे पूछा जा सकता है निउट्रान की खोज किस ने किया है निउट्रान की खोज जो है जेम्स चैडविक ने किया है किस ने किया है फ्रेंड्स जेम्स चैडविक ने किया है देखिए बचपन के दिनों में इस तरीके के प्रस्नों को आप याद करने के लिए आपको चीजों को आप बहुत ही मारमिकता के साथ हद्यन करते हैं तो हमें साट ट्रिक या साट रास्ते की जरूरत नहीं होती है अब देखिए इसकी अलामा जो कुछ प्रस्ण इससे पूछे जा सकते हैं उन पर भी चर्चा कर देता हूं बहुत ही आप से बता रहा हूं नेगेटिव चार्ज होता है प्रोटान की खोज रदर फ़ोड ने किया यह एक धनावैशित कन होता है यानि यह पॉजटिव चार्ज पर्टि प्युस्पिल होता है जबकि न्यूट्रान जो होता है एक उद्रस sabes है यानि इसके उपर कुछ भी मतलब नहीं करता ये एक तरीके से क्या है उदाशीन है ठंधा हो चुका है इसको गर्मी दीजिये चह ठंधी दीजिये ना इसको गर्मी का अहसास है ना ठंधी का अहसास है यानि ये क्या है उदाशीन है आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया ह जैसे इसी से लगा हुआ सटा हुआ एक प्रिशन आप से पूछा हुआ है कि बताये पदार्थ का परुमार सिध्धान्त किस ने पादित किया था किसकी बात कर रहा हूं मैं तो ये प्रशन आप हमारे साथ नोट कर लिजे पदार्थ का परुमार सिध्धान्त पदार्थ का प प्रतिपादन किया था डाल्टन ने किया था किस ने किया था डाल्टन ने किया था वर्स आप से पूछा रहे किस एर में किया था एटीन हंडेट थ्री में बिटिस रसाइंस सास्त्री जान डाल्टन ने परुमार सिध्धांत प्रस्तुत किया इस सिध्धांत में बहुत सारे नियम दिये, मैं नियमों पर चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि उसके बारे में आपको बहुत ही अच्छे शिप पता है चलिए आगे बढ़ जाएंगे नेक्ट कॉस्चन पर कॉस्चन नमबर सेकेंड एक अच्छे अंदाज में आया हुआ है कॉस्चन आपके स्क्रीन पर है देखिए आज थोड़ा सा स्लाइड में सेटिंग करते हुए कुछ प्राबलम है जिसके कारण जो है कॉस्चन को दो बार टेस्च करना पड़ता है तब वो आपके बीच में आता है चलिए आ ही चुका है प्रश्ण आपके बीच में इस प्रश्ण पर भी चर्चा कर लेते हैं कॉस्चन कहरा है जिस तब तके परुमार में दो प्रोटान, दो निउट्रान और दो इलेक्टान हूँ उस तब तकी द्रब्यमान सख्या मास नंबर कितनी होती है एक बहुत ही अच्छा प्रश्ण पूछा जाता है मैं इसने मेरे कल वैलू पे आऊंगा लेकिन इससे पहले आपको बताना चाहूंगा एक और अच्छा सा कॉस्चन जैसे कई बार आपसे ये कॉस्चन कहा गया है कि ऐसे परुमार तत्व या ऐसे परुमार जिनमें प्रोटानों की संख्या शमान परंतु न्यूटरानों की संख्या भिन भिन होती है ऐसे तत्व क्या कहलाते हैं तो ऐसे तत्व जो होते हैं उनको शमस्थानी कहते हैं फिर से गौर करिएगा फिर से गवर करिये जिस तत्त के परुमार में दो प्रोटान, दो न्यूटरान और दो इलेक्टरान हों उस तत्त की द्रब्यमान संख्या मास नंबर पूँच रहा है लेकिन मैंने आपको बताया किया मैं इस प्रश्ण के अलावा हट के एक पॉइंट आपको बताया और पढ़ा है हमने आपको पढ़ाया है नहीं पढ़ा तो आपको आगे पढ़ाया जाएगा प्रोटानों की संख्या जो होती है जिसमें बराबर होती है परुमार क्रमांक के परुमार क्रमांक को जेड से डिनोट करते हैं ऐसी में क्या होता है द्रब्यमान संख्या भिन भिन ह होती हैं, इसको समस्थानिक कहा जाता है, इंगलिस में अगर हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए मैं बताना चाहूंगा आइसो टॉप्स कहते हैं, क्या कहते हैं मैरे फ्रेंड्स आइसो टॉप्स र हिंदी में भी लिख लो मेरे विद्वान साथियों श्रमस्थानिक कहते हैं या श्रमस्थानिक कहलाते हैं श्रमस्थानिकों के राशानी गुण समान परंतु भौती गुण जो होते हैं ओ भिन भिन होते हैं अच्छा एक प्रस्ण तो यहां से और निकल के आता है नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज आप सुन रहे हो बार बार आपको पता है कि इलेक्टरान पर नेगेटिव चार्ज होता है और प्रोटान पर जो होता है पॉजिटिव चार्ज होता है इसी बेस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है इसी लिए पूछा जाता कि जो प्रोटान होता है इसको पॉजटिव चार्ज होता है और जो पॉजटिव चार्ज होता है इसको कैथोड की रणे कहा जाता है समझे कैथोड और एनोड मैं गलती बता दिया सायद से रिपेट करता हूं देखिए कैथोड की रणे जो होती है परुमान में पाये जाने व एनोड होगा और निगेटिव है तो कैथोड होगा यह आप समझ जाएए जेजे तामसन ने कैथोड क्योणों की सहायता शेफ पर्माण में एलेक्टानों की खोज की थी अब मैं अपने प्रस्ण पर आता हूँ बहुत सारे स्टुडेंट्स ने जवाब भी दिया होगा आप सभी मितनों को बढ़ाई हो जिन्हें ने जवाब दिया है आप कोशिस किया करें कि जवाब देने का पूरा प्रयास किया करें बहुत ही प्यारा कॉश्चन है प्यारे अंदाज में मैं आपको बताऊँगा शेकेंट के अंदर देखिए कॉश्चन आप शमझे किसी तत्तो की द्रब्यमान संख्या जो होती है किया होती है यहाँ पर देखें द्रब्यमान संख्या मास नंबर की बात कर रहा है परमाण संख्या उसके नाभिक में उपस्थित प्रोटानों योम न्यूट्रानों की संख्या की योग के बराबर होता है यानि मास नंबर आपको जोड़ना है पाना है तो प्रोटान और न्यूट्रान को दोनों को जोड़ दीजे आपको निकल के आ जाएगा अच्छा अब इस Question में देख लो कि इस तत्में परमार में दो proton अच्छा ये जो proton कि संख्या होती है परमार क्रमांग जिट के बराबर होती है neutrino की संख्या जो है यहाँ N दिया हुआ है इसमें भी 2 है दो electron दिया है, electrino की संख्या जो है 2 दिया है आपसे पूछा क्या रहा है द्रब्यमान संख्या द्रब्यमान संख्या निकालने करें प्रोटान आपको दो दिया है न्यूट्रान आपको दो दिया है दो में दो जोड़ दो मेरे बिद्वान साथ हूँ चार हो जाएगा आंसर यानि इस कोशन का सही जवाब हुआ अपसन भ होता है मेरे मित्र मेरे दोस्त हाइड्रोजन एक तत्व है हाइड्रोजन के पर्माड में एक इलेक्ट्रान तथा एक प्रोटान होता है परन्तु न्यूट्रान अनुपस्थित होता है हाइड्रोजन के पर्माड का आकार्द होता है इसलिए सबसे छोटा होता है तो आप होता है हिड्रोजन पर्मार्ण में नीउटराण जो होता है नीउटराण आनूपस्थित होता है आगे बढ़ते हैं, क्वेशन नमबर थारड आपकी स्क्रीन पर NIMAL a the lid में से कौंसा एक आव钏 सरहित कन है किसकी बात कर रहित और सहित हिंदी में बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं आप नहीं पढ़े हैं तो आपको बता देना चाहूंगा प्रतेक दिन शाम को 7 पियम पर हमारी क्लास स्टार्ट हो रही है हिंदी की ठीक है फ्रेंड्स बहुत ही एक्सपीडियंस वाला क्लास ऐसी क्लास हिंदी की सायद आपने देखी होगी तो साम को 7 पिज लाइव जुड़िये स्टी सुकलासर के साथ हिंदी के रसका रसा श्वादन करी बहुत प्यारी अंदाज में हिंदी को पढ़िएगा देखो यहां पर लिखा है रहित रहित का मतलब होता है जो चीज आपके पास ना हो सहित का म आपने पढ़ा कि न्यूट्रान जो होता है ऐसा कण है जो आवेस रहित है या इसी को कह सकता है कि उदासीन आवेस रहित ना पूछ करके आपसे ये भी कहा जा सकता है प्रश्ण में कि कौन सा तत्व है जो उदासीन होता है तो यही है उदासीन होता है जबकि अगर इलेक् आभी अभी आपने देखा कि इसपे लिगेटिव चार्ज होता है बाहरी कच्छा में छक्र लगाता रहता है। करता हूं कि शमझ गए होंगे आईए क्वेशन नमबर फोर्थ पर चलते हैं क्वेशन नमबर चौथा आपकी स्क्रीन पर क्या कर रहा है निमलखित में से कौन सा हाइडोजन के समस्थानिक हैं हाइडोजन के समस्थानिक की बात की जा रही है हाइडोजन परमान के तीन समझ थांक बहुत important question हैं, तीन समस्थानिक हैं, वो तीन समस्थानी कौन से हैं समस्थानी कभी इभी बता दिया भाया, इंगल्स मीडियम वाले भाया, शुमी गुपता जी को न समझ में आया, इसलिए मैं बोल देता हूँ, iagrostos क्या होता है iag Sloan कहते हैं इसमें 3 परमान में कौन कौन समस्थानी के पहला तो हो गया आपका protein मैं किवल sausages में लिखता हू मैं deuterium deuterium को d से denote करता हूँ और – तीसरा हो गया आपका इसी प्रकार प्रकृती में क्लोरीन के भी दो समस्थानिक पाये जाते हैं, किसकी क्लोरीन के भी दो समस्थानिक पाये जाते हैं, अब क्वेस्चन आपका क्या कह रहा है, इस क्वेस्चन पर गौर कर ये समस्थानिक हैं, प्रोटियम भी है और रेडियम आपका नहीं है, डिटीडियम भी है और जवाब हुआ आप सन डी आसा करता हूँ हमारे सभी विद्वान शाथियों को शमज में आगे होगा आए आगे बढ़ते हैं अब देखो धातूं के बारे में आपको पता होना चाहिए आप से अक्सर देखिये धातू अधातू और मिस्र धातू से प्रश्ण बनते हैं तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए तब तो आप अच्छा से कर पाओगे आए गौर करते हैं हम आप्शन पर पहला आपसन दे रहा है पारा को छोड़कर अन्य शभी धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में पाई जाती हैं परंतु पारा पारा को भाईया इंगलिस में क्या करते हैं कई सारे बच्चों को हमारे ना समझ में आए तो हम बता देते हैं भाईया नोट का लिजे मरकरी क्या बोलते हैं फ्रेंड्स मरकरी तो मरकरी धातु इसका एक मात्र अपवाद है यह exception है यह क्या है अपवाद है इसलिए तो प्रशन बनता है हमेशा अपवाद ही प्रशन पूछे जाते हैं तो यह अपवाद है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है क्षोड़ा कर चोड़कर अन्य सभी धात में कमरे के तापमान पर ठोस अवस्थाम में पाया जाती है अप से यह परश्ण पोच्छा जा सकता है वह काटा जाता है दूसरा पॉइंट छारी धात में जिसको alkaline metals कहते हैं इतनी मुलायम होती है कि उन्हें च्याकू से भी काटा जा सकता है च्याकू से भी तो मित्र आपको बताना चाहूंगा शबी धात्वों में पारा का गलनांक जो होता है जिसको melting point कहते हैं गलनांक का मतलब क्या होता है? melting point कहते हैं, शबसे कम जो होता है 234K पर होता है, 234K पर होता है, पारे का उपयोग जो होता है, वायुदाबी जिसको बैरोमीटर कहते हैं, तथा तापमापी जिसको थर्मोमीटर कहते हैं, के निरमाण में शूचक की रूप में, इंडिकेटर के रूप में किया जाता है, कठोर इतनी मुलायम होती है कि इन्हें चाकू से भी काटा जा सकता है यावड़कोंotया को इसकий जवाब आपसम सही है, यजिए एक और दो दोनों आई ए बढ़ते हैं कोश्चन नमबर छे भूंपर दémरे बिल्कुल question number 6, aluminum बनाने के लिए कौन से मुक्ष खनिच का प्रियोग किया जाता है, क्यों सी चीज बनाने के लिए aluminum की बात कर रहा है मित्र आपको बताना चाहूंगा, aluminum पृत्वी पर सरवाधिक मात्रा में पाये जाने वाली धातु है तो आपसे एक प्रस्ण ये भी पूछा जाए कि बताए प्रित्वी पर सरवाधिक मात्रा में पाया जाने वाला या फिर पाई जाने वाली लिख लेजी तो मित्र आपको बताना चाहूंगा, aluminum पृत्वी पर कौन सी धातु है, aluminum जो आपको एक जाम में पूछा है, आपसे question ही पूछन है लेकिन मैं आपको इसको बता रहा हूँ aluminum, aluminum पृत्वी पर सरवाधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु है, जो प्राकृत में श्वतंत्र आवस्था में नहीं पाई जाती है, क्या होता है friends, यह श्वतंत्र आवस्था में नहीं पाई जाती है, यह point important है इसका निसकर्स क्या निकलता है, निसकर्स का मतलब extraction, इसका extraction यह निकल के आता है, कि इसमें मुख्टिया बाकसाइड जो होता है, बाकसाइड नमक आयसक से किया जाता है, जो aluminum के जल योजित आकसाइड के रूप में पाया जाता है, एलुमीनियम एक श्वेत शमक युक्त आगहात वर्धनी तन एम उस्मा वा विद्दुत की सुचालक धातू है यानि इस question का सही जवाब आपका option C हो गया चलिए भाईया आगे बढ़ जाते है question number 7 पर किसी बिजली की इस्तरी इलेक्ट्रानिक या इलेक्ट्रिक आयरेन को गर्म करने के लिए किस धातू का प्रियोग करते हैं आपका पड़ा प्रिस करते होंगे घर में ना तो बिजली की इस्तरी इस्तरी कहने का मतलब आप प्यमस समझ जाने कि जो घर में इस्तरी है यहां पर देखिए इसको समझ ना ये इस पे सब्दों पर गवर करना बहुत अच्छे सब्दों के साथ गवर करना अच्छे से तो देखो बिजली की इस्तरी में गर्म करने वाले तत हीटिंग एलिमेंट्स के रूप में मुखते है नाइक्रोम आपको दिख रहा है क्या नाइक्रोम का प्रयोग किया जाता है नाइक्रोम में 80% आपसे कभी पूछा जा सकता है 80% निकल पाया जाता है एवं 20% क्रोमियम का मिश्ण रहता है नाइक्रोम एक उच्च प्रतिरोधपता हाई रेजिस्टेंस वाला पदार्थ है जो पहली बार गर्म होने पर क्रोमियम आकसाइड की परत का निर्मार करता है इससे इस परत के नीचे इस्थित्तार का या तार तूटने उम जलने से बच जाता है चैलिए आगे बढ़ते हैं question no.8 पर कानसा निर्मनलखित में से किसकी मित्स धातू है? मित्र आपको बताना चाहूंगा कानसा प्रत्फ प्रत्फ देख रहा है ताबा का मतलब क्या होता है? जबकि 10-12% पाय जाता है कांशे का उपयोग बरतन तथा मूर्तियां बनाने में किया जाता है आगे बढ़ते हैं question number 9 पर कह रहा है कि कौन सी धातु हंथेली पर रखने पर पिघल जाती important प्रसन है मित्र यहाँ पर आपको option C दिख रहा है गैलियम गैलियम जिसको साट में GA से डिनोट करते हैं गैलियम प्रकृत में शुद्ध रूप से नहीं पाय जाती परन्तु इसके योगिक बाकसाइड और जस्ते के खनीजों में अल्प मातरा में पाय जाते हैं गैलियम का गलनांक जो होता है थर्टी सेबन डिगरी सेल्सियस या फिर 98.6 डिगरी फारें हाइट होता है इसलिए या धातु हथेली पर रखने पर पिघल जाती ही important प्रस्न है ये प्रस्न important है आपका chemistry के अंतरगत या इस question का तो सही जवाब C हो गया चलिए आज के अंतिम प्रस्न की तरफ रुख करते हैं डश्मा प्रस्न लोहे की चादर को जंग से बचाने के लिए उस पर निम्लिखित में से किस धातु की परत चढ़ाते हैं बिल्कुल जस्ता आपको दिख रहा है जिसको इंगलिस में बोलते हैं जिंक जिंक एक जंग रोधी अभिकर्था एंटी करेशन एजेंट है इसलिए लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर जस्ते का लेपन किया जाता है इस प्रक्रिया को ग्लैवे नाइजेसन भी कहा जाता है जस्ताक्रित लोहा, जल, साबून के विलियन, पेट्रोल और खनिस तेलों के प्रभावों को शहन करने में सच्छम होता है जंग रहित लोहा या धबा रहित लोहा बनाने के लिए इसमें क्रोमियम को मिश्रित किया जाता है जिससे एक मिश्र धातू स्टेनलेस स्टेल का भी निरमार होता है अच्छा इसी के साथ एक इंपोर्टन प्रस्ण मैं आपको और बता देना चाहूंगा किस धातू से निरमीत मिस्र धातू को हवाई जहाज तथा रेल डिबऔ के पूर्जे बनाने में किया जाता है तो उसके लिए फ्रेंड से एलुमीनियम का ही प्रयोग किया जाता है किसी बच्चे ने हमसे question किया था हमने बताया था कि इस question को मैं रखूँगा आपका प्रशन यहाँ पर रख दिया हूँ फिर से सुन लेजिए आपसे question पूछा था कि किस धातू से निर्मित मिस्र धातू को हवाई जहाज तथा रेल डिबो के पुर्जे बनाने में प्रयोग क इसके अत्रिक एलुमिनियम का प्रयोग तरल्पदार्थो के डिबो जिसको कैन्स कहते हैं दरवाजे खिड़कियां तार बरतन पेंट फॉइल आदी के निर्मार में भी किया जाता है आप देखते होंगे कि खाना बना जब आफिस जाते हैं ऑफिस जाते समय घर से आपको रोटी बना के पैक करके मिलती है उस रोटी में आपने देखा होगा कि उसमें आपको क्या मिलता है अलमीनियम फॉयल में रोटी ओ दी जाती है तो वही सेम चीजे यहां पर आता है चलिए आज कल का प्रस्ण जो आप से पूछा हुआ था जिसका जवाब आपको अगले पार्ट में दिया जाता है तो यह पूछा हुआ प्रस्ण है बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जवाब भी दिया था कई सारे स्टूडेंट्स ने तो क्वेश्चन को सॉल्व करके दिया था आप सभी को बधाई हो क्वेश्चन देखे मानो सरीर का शामान तापक्रम 98.4 डिगрьी फारेंट है इसके ब़राबर डिगरी सेलसियस में तापक्रम है मित्र आपको फॉर्मूला पता होना चैदिए डिगरी सेलसियस एक्वलस टू होता है degree Fahrenheit minus 32 minus 32 into 5 upon 9 ठीक है अब यहाँ से देखिए चुकी Fahrenheit पैमाने का तापक्रम जो होता है वो 98.4 degree Fahrenheit होता है degree Celsius में आप से पूछा जा रहा है आप simply करेंगे क्या है 98.4 degree Fahrenheit Fahrenheit minus 32 into 5 upon 9 इस फॉर्मूले को आपको पता होना चाहिए कभी-कभी डारेक्ट फॉर्मूला पूछा जाता है इस फॉर्मूला करेंगे आप इसको सॉल्व कर लिजे फ्रेंड्स जब आप सॉल्व करेंगे तो इसकी जो इक्जेक्ट वैलू आती है 36.89 आएगी सवाल आपको लग रहा होगा कि बहुत ही आसान है इतना आसान भी नहीं है यह प्रस्न जितना आपको लग रहा है प्रीवियस सीयर का क्रस्चन है यूपी पीसीयस के एक्जाम में पूछा हुआ प्रस्न है मेरे दोस्त शिम्पली आप देखते हो इसकी वेलू आपको 37 डिगरी सेल्सियस बता दी जाती है जबकि एक्जेक्टली यह क्या होता है 36.89 डिगरी सेल्सियस होता है तो कैसा रहा आज का सो बताईएगा कमेंट करके बताईएगा अगर अभी भी आप नीद में हैं तो नीद से जग जाए क्योंकि समय आचुका है हतोवा प्रपश्वग जीत्वावा भोच से महीम निरासी निर्ममो वुत्वा ये द्रस्वज़वगर नीद को त्याग दो नीद को त्याग दो मित्रगर जिन्दगी में कुछ पाना है क्योंकि बहुत सारे एक्जामनेसंस आपके स्क्रीन पर नहीं आपके आने वाले समय में आने वाले है तो चलिए आज का प्रस्ण पूछते हैं जिसका जवाब देना है आपको कमेंट के माध्यम से प्रस्ण आपकी स्क्रीन पर है निमन लिखीत तत्तों में कौन अर्ध चालक है एलुमीनियम, शिलिकॉन, च्यादी, शीशा इस कॉस्चन का जवाब वीडियो अप्लोड होने के बाद कमेंट के माध्यम से आप सभीत को देना है ओके फ्रेंड्स आप अपना ख्याल लखिएगा घर में रहिए, सुरक्चित रहिए क्योंकि अभी कोरोना के कारण जो इस्थिती है ओ दिन प्रति दिन भयावा होती जा रही है ऐसे हमारे स्टोडेंट्स जो अभी भी चैनल पर नहीं है जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आपसे रिक्रेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें और आप इसका पीडियाप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करें जहां से इसका पीडियाप मिलेगा तक ज़ जब वाइब को सब्सक्राइब करें